चत्रपति सिवाजी महराज, महत्मा जोतिबा फुले, सावित्रिबाई फुले, महर्शी करवे, यांचास अशा अनेक प्रतिबाशाली, शाहितिक कलाकार समाज सेवक यांचा वास्तव्याने पावन जाले लिया, पुन्य नगरी तिल माजा बंदु भगिनिना नमस्कार, इस कारकम में उपस्तित, महाराश्टर के गवर्नर, स्रिमान भगत सिंक उश्यारी जी, केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे साथी, रामदास अठावले जी, उपमुक्य मंत्री, श्री अजीत प्रवार जी, महाराश्टर सरकार के अन्य मंत्री गण, पूर्वमुक्य मंत्री, श्री देवेंद्र फड़नवीज जी, साउसद में मेरे साथी, प्रकार जावडेकर जी, अन्य साउसद गण, विधाय गण, पूने के मेर, मुर्लीदर महोल जी, प्रिम्पिरी चीजवण की मेर, स्रीमति माई धोरे जी, यहां उपस्तित, अन्य सभी महानुभाव, देवी और सज्जनों, इस समय देश आज़ादी के 75 वर्ष निमित आज़ादी का अमरत महोत सो मना रहा है, भारत की आज़ादी में पूने का अहितिहासिक योगदान रहा है, लोकमान नितिलक, चापपेकर बंदू, गोपाल गनेश अगरकर, सेनापती बापाट, गोपाल कृष्ण देश्मुक, आरजी बंदारकर, महवदेव गोविन रानरे जी, जैसे अनेक इस धर्ती के सभी स्वतंत्रता सेनानियों को, मैं आदर पुर्वक्स्रद्धान लिदेता हूं। आज महराश्टर के विकास के लिए समर्पित रहे रामभाव मार्गी जी की उन्यत्ति थी भी है, मैं आज बाबा साब पुरंदरी जी को भी आदर पुर्वक्स याद कर रहा हूं। कुछ देर पहले ही मुझे चत्रपती सिवाजी महराज की भव्य प्रतिमा का लोकारपन करने का सोभागी मिला है। हम सभी के रदय में सदा सरवदा बसने वाले चत्रपती सिवाजी महराज की एप्रतिमा युवापीडी में आने वाली पीडियों में राष्ट भक्ती की प्रिना जगाएगी। आज पूरे के विकास से जुड़े अनेक अन्य प्रकल्पों का उद्घाटन और सिलान्यास भी हुआ है। ये मेरा सवभाग्य है कि पूरे मेट्रो के सिलान्यास के लिए आपने मुझे बुलाया था और अब लोकारपन का भी आपने मुझे आउसर दिया है। पहले सिलान्यास होते थे तो पताएं नहीं चलता था कब उद्घाटन होगा। साथ्यों ये घटना इसलिए महत्वपुन है कि इसमें ये संदेश भी है कि इस समय पर योजनाओं काओ पूरा किया जा सकता है। आज मुला मुठा नदी को प्रदुशन से मुक्त करने के लिए ग्यारा सो करोड रुपिय के प्रोजेक्ट पर भी काम आरम हो रहा है। आज पूरे को इबसें भी मिली है। बानेर में इबस के डीपो का उद्गाटन हुआ है। और इन सब के साथ और मैं उशाजी को अभिनंदन देता हूँ। आज पूरे के अनेक विवीतदा परे जीवन में एक सुहाना तोफा आरके लक्ष्मन जी को समर्पित। एक बहत्रीन आर्ड गैलरी मुज्यम भी फुने को मिला है। मैं उशाजी को उनके पूरे परिवार को क्योंकि मैं लगातार उनके संपर्क में रहा हूँ। उनका उत्सव एक मन में लगन और काम को पूरा करने के लिए दिन दाज जुटे रहना मैं वाकई पूरे परिवार का उसाजी का अभिनंदन करता हूँ। इन सभी सेवाकारियों के लिए मैं आज पूरे वासियों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। अनेक काम करने के लिए भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ। भाई और बहनों, पूने अपनी सांस्कृतिक, अध्यात्मिक और राष्ट भक्ति की चेत्रा के लिए मशूर रहा है। और साथ ही पूने ने एजुकेशन, रीसर्ट और डेवलप्मेंट, आईटी और अटोमिल्बेल के छेत्रा में भी अपनी पहचान निरंतर मजबूत की हैं। ऐसे मैं आधुनिक सुविधाएं पूने के लोकों की जरुवत हैं और हमारी सरकार पूने वास्यों की इसी आवश्यक्ता को ध्यान में रखते हुए अनेक मोर्चों पर काम कर रही है। अभी थोड़ी दिर पहले मैंने गरवारे में आनन नगर तक पूने मेट्रो में सफर किया है। इस मेट्रो पूने में मोबिलिटी को आसान करेगी, प्रदूशन और जाम से रहात देगी, पूने के लोगों की इज अब लीविंग बढ़ाएगी। पांच-छे साल पहले हमारे देवेंद्र जी जब यहां मुक्रमिंत्री थे, तो इस प्रजेक को लेकर वो लगाता और दिल्ली आते रहते थे। बड़े उमंग और उत्षा के साथ वो इस प्रजेक के पीछे लगे रहते थे। मैं उनके प्रहत्तों का भी अभिनंदन करता हूँ। साथ यो कोरोना महामारी के बीज भी इस सेक्षन आज सेवा के लिए तयार हुआ है। पूने मेट्रों के संचालन के लिए सोलर पावर का भी व्यापक उप्योग हो रहा है। इससे हर साल लगबग 25,000 टन कार्बन डायुकसाइड का एमिशन रुकेगा। मैं इस प्रोजेक्ट से जुड़े सभी लोगों का खास करके सभी स्रमीकों का रदय से आभार व्यक्त करता हूँ। आपका ये योगदान पूने के प्रोफेशनल्स, यहां के स्टूडेंट्स, यहां के सामान्य मानवी को बहुत मदद करेगा। साथियों, हमारे देश में कितनी तेजी से शहरी करन हो रहा है, इसे आप सभी भली भाती परिचीत है। माना जाता है कि सान 2030 तक हमारी जनसंख्या, शहरी जनसंख्या, 60 करोड को पार कर जाएगी। शहरों की बढ़ती हुई आबादी अपने साथ अनेक आउसर लेकर के आती है, लेकिन साथ साथ चुनोतियां भी होती है। शहरों में एक निश्चित सिमा में ही फ्लाइओवर बन सकते हैं। जनसंख्या बढ़ती जाए, कितने फ्लाइओवर बनाएंगे, कहां कहां बनाएंगे, कितनी सड़के चोड़ी करेंगे, कहां कहां करेंगे। ऐसे में हमारे पास विकल्प एक ही है, मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन, मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन की ववस्ताओं का जादा से जादा निर्मान। इसलिए, आज हमारी सरकार, मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन के साधनों और विशेशकर, मेट्रो कनेक्टिविटी पर खास ध्यान दे रही हैं। मेट्रो पहुंचने शुरू हुई थी, आज देश के दो दर्जन से अधिक शहरों में, मेट्रो या तो ओपरेशनल हो चुकी है, या फिर जल्द चालू होने वाली है। इसमें भी महाराष्ट्र की हिस्सेदारी है, मुंबई हो, पूने पिम्परी चिंचवड हो, ठाने हो, नागपूर हो, आज महाराष्ट्र में, मेट्रो नेट्वर्क का बहुत तेजी से विस्तार हो रहा है। आज के इस आउसर पर मेरा एक आगरव पूने और हर उस शहर के लोगों से हैं, जहां मेट्रो चल रही है। मैं प्रबुत्य नागरिकों से विशेश आगरव करूँगा। समाज में जो बड़े लोग कहे जाते हैं, उनसे मैं विशेश आगरव करूँगा। कि हम कितने ही बड़े क्यों न हुए हो, मेट्रो में यात्राची आदत समाज के हर वर्ग को डालनी चाहिए। अब जितना ज्यादा मेट्रो में चलेंगे, उतना ही अपने शहर की मदद करेंगे। भाई और बेनों, 21 सदी के भारत में हमें अपने शहरों को आधुनिक भी बनाना होगा और उनमें नई सुविदाएं भी जोड़नी होगी। बविश्चे के भारत के शहर को धान में रखते हुए हमारी सरकार अनेकों परियोजनाओं पर एक साथ काम कर रही है। हमारी सरकार का प्रयास है कि हर शहर में जादा से जादा ग्रीन ट्रांसपोर्ट हो, इलेक्ट्रिक बसों हो, इलेक्ट्रिक कारे हो, इलेक्ट्रिक दोपईया वाहन हो, हर शहर में स्मार्ट मोबिलिटी हो, लोग ट्रांस्पोर्ट सुविधाओं के लिए एक की काड का इस्तमाल करे हर شहर में सुविधा को स्मार्ट बनाने वाले Integrated Command and Control Center हो हर شहर में सरकुलर एकोनौमी को मजबुत बनाने वाला आधुनिक बेस्ट मेनेज्मेंट सिस्टेम हो हर शहर को बॉटर प्रस बनाने वाले परियाप्त आधूनिक सिवेज ट्रिट्मेंट प्लांट हो जल स्लोतों के सवरक्षन का बहतर इंतिजाम हो हर शहर में वेश्ट टु वेल्ट क्रेट करने वाले गोबरधन प्लांट हो बायो गैस प्लांट हो हर शहर एनर्जी एफिशन्सी पर जोर दे हर सहर की स्ट्रिट लाइट है स्मार्ट एलिडी बल्ट से जगमगाए इस वीजन को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं शहरों में पेजल और ड्रेनेज की स्थित्व को सुधारने के लिए हम अम्रित मिशन को लेकर के अनेक भीद इनिशेटिव लेकर के चल रहे हैं हमने रेरा जैसा कानून बनाया ताकि जो मद्यंबर के परिवार कभी इस कानून के अभाव में परिशान होते थे पैसे देते थे, सालों निकल जाते थे, मकान नहीं मिलता था उन सारी समझ्याओं का समाधान जो कांगेज में बताए जाता था वो मकान नहीं होता था बहुत सारी अव्यवस्ताएं होते थी एक प्रकारत है हमारा मद्यंबर के परिवार जो जिन्दिगी की बहुत बड़ी पूझी से अपना एक घर बनाना चाहता है वो घर बनने से पहले ही अपने साथ चीटिंग हुआ मैसूस करता है इस मद्यंबर के लोगों को घर बनाने वाली इच्छा रखने वालों को सुरक्षा देने के लिए ये रेरा का कानून बहुत बड़ा काम कर रहा है हम शेहरों में विकास की स्वस्त प्रतिश्परदाबी विश्षित कर रहे हैं ताकि स्वच्छता पर स्थानिय निकायों का पूरा फोकस रहे अर्बन प्लानिंग से जुड़े इन विश्वयों पर साल के बजट में भी ध्यान दिया गया है भाई और मैंनों पूने की पहचान ग्रीन फ्यूल के सेंटर के रुप में भी ससक्त हो रही है प्रदूशन की समस्या से मुक्ती कच्चे तेल के लिए विदेशी नर्वरता को कम करने और किसानों की आए बढ़ाने के लिए हम इथेनोल पर बायो फ्यूल पर फोकस कर रहे हैं पूने में बड़े स्तर पर इथेनोल ब्लैंडिंग से जुड़ी सुविदाई स्थापित की गई है इससे यहां आसपास के गन्ना किसानों को भी बहुत बड़ी मदद मिलने वाली है पूने को स्वच और सुंतर बनाने के लिए भी आज महान अगर पालिका ने अनेक काम शुरू किये हैं बार बार आने वाली भाड और प्रदूशन से पूने को मुक्ति देने में यह सैंक्रो करोड रुपे के प्रोजेक बहुत उप्योगी होने वाले मुला मुठा नदी की साफ सफाई और सवंदरी करण के लिए भी पूने महानगर पालिका को केंद्र सरकार पूरा सयोग दे रही है नदियां फिर से जवंत होगी तो शहर के लोगों को भी शुकुन मिलेगा उन्हें भी नई उर्जा मिलेगी और मैं तो शहरों में रहने वालों को आग्र करूँगा कि साल में एक बार तीथी ताई करके रेगुलर नदी उत्सव मनाना चाहिए नदी के प्रती स्रद्धा नदी का महत्वाए परियावरन की दुरुष्टी से प्रसिक्षान पूरे शहर में नदी उत्सव का वाताउन बनाना चाहिए तब जा करके हमारे नदियों का महत्वा हम समझेंगे पानी के एक बुंद बुंद का हम महत्वा समझेंगे किसी भी देश में आधुनिक इंफ्रासेक्टर के विकास के लिए जो चीज सबसे जरूरी है वो है स्पीड और स्केल लेकिन दसकों तक हमारे हाँ ऐसी व्यवस्ता है रही कि अहम परियोजनाओं का पुरा होने में काफी देर हो जाती थी इस सुस्त रविया देश के विकास को भी प्रभावित करता रहा है आज के तेजी से बढ़ते हुए भारत में हमें स्पीड पर भी ध्यान देना होगा और स्केल पर भी इसलिए ही हमारी सरकार ने PM गतिशक्ती National Master Plan बनाया है हमने देखा है कि अक्सर परियोजनाओं में देरी की वज़े होती है अलग-अलग विभागों में अलग-अलग मंतारों में सरकार में तालमेल की कमी इस वज़े से होता यह है कि जब बरसों के बाद कोई परियोजना पुरी हुपी होती है तो वो आउट्रेटर हो जाती है उसकी प्रासंगिक्ता ही खत्म हो जाती है PM गतिशक्ती National Master Plan इनी सारे विरोज़ाबासों को दूर करने का काम करेगा जब एक इन्टिग्रेटर फोकस के साथ काम होगा हर स्टेकोलडर के पास परियाप्त जानकारी होगी तो हमारे प्रोज़ेक्ट भी समय पर पूरे होने की संभावना बढ़ेगी इससे लोगों की दिक्कते भी कम होगी देश का पैसा भी बचेगा और लोगों को सुविदाय भी ज़्यादा मिलेगी भाई और बैनो मुझे इस बात का भी संतोस है कि आधुनिक्ता के साथ साथ पूरे की परानिक्ता महाराष्टर के गवर्व को भी अर्बन प्लानिंग में उतनाई स्थान दिया जा रहा है ये भूमी संत ग्यानेश्वर और संत तुकाराम जैसे प्रेरक संतों की रही है कुछ महीने पहले ही स्री संत ग्यानेश्वर महाराच पालखी मार्ग और संत तुकाराम महाराच पालखी मार्ग का सला न्यास करने का सवभाग्य मुझे मिला है अपने इतिहास पर गर्व करते हुए आधुनिक्ता की विकास यात्रा यूही सतत चलती रहे इसी कामना के साथ पूने के सभी नागरिकों को फिर से बहुत बहुत बदाई बहुत बहुत धन्यवाद